Deputy मेयर बन के क्या करेंगे? वाजिब है क्वेश्चन पूछना। आप डिप्टी मेयर बन के वहाँ क्या कीजिएगा, वो तो आपको जनता को बताना होगा ना। जो मैं डिप्टी, ये तो चलते रहा। अब जैसे फिल्म में तो कास्टिंग तो पहले दिखाना होगा ना, कास्टिंग आपका अच्छा रहेगा तो फिल्म भी अच्छा होगा।
जी जाहिर।
अरे जनता का आशीर्वाद रहा तो निश्चित तौर पर सूरज आएगा और देवघर नगर निगम क्षेत्र में अंधेरा जाएगी और रात में दिन नजर आएगा, मेरा ये वादा है। हमारा कार्यालय में मिलने का टाइम दिया गया है नौ से बारह। नौ से बारह हमारे पास काफ़ी जनता लोग निगम क्षेत्र के आते हैं। माननीय हेमंत सोरेन जी ने ये अच्छा सुझाव दिया है कि देवघर एयरपोर्ट को बैजनाथ धाम एयरपोर्ट के नाम से रखा जाना चाहिए। मैं अकेला जाता हूँ, हमारे साथ कारवां बनते चला जाता है। आप देखे होंगे हमारे सूरज आपके द्वार के कार्यक्रम में।
gnewslives.com से मैं हूं गुड्डू। नगर निगम के चुनाव का आगाज हो गया, या यूं कहे कि शंखनाद हो गया है। प्रत्याशी अपने स्तर से जो है लगातार क्षेत्र का भ्रमण कर रहे हैं। इस बार जो है निगम में जो है कई नए चेहरे भी चुनावी मैदान में हैं। भले वो चुनाव के नज़र से नए हो, लेकिन समाज सेवा के क्षेत्र में अगर देखा जाए तो उनका काफ़ी योगदान रहा है। ऐसे ही एक समाज सेवी और नगर निगम उप महापौर के प्रत्याशी सूरज कुमार झा जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और लगातार क्षेत्र का भ्रमण भी कर रहे हैं। इनका पंद्रह उन्नीस संकल्प लेकर के ये चले हैं, जो जनता के लिए है और जनता को समर्पित है, जिसमें से दो संकल्प जो है खास हम उस पर बात करना चाहेंगे, जो है देवघर नगर निगम के अंतर्गत आने वाले तालाबों का जीर्णोद्धार कराना और संकल्प नंबर सत्रह जो है वो बच्चों के खेलकूद एवं बुजुर्गों के टहलने के लिए पार्कों का निर्माण कराना। ये दो चीज़ें जो है ये चुनाव से पहले धरातल पर ला चुके हैं, जैसा नज़र के सामने देखा जा रहा है। एक जलसार पार्क, यहाँ पे आप जलसार पार्क के बगल में भी देखे होंगे कि सौंदर्यीकरण कराया गया है, वो भी इन्हीं का then, इन्हीं को क्रेडिट जाता है, क्योंकि ये बराबर जो है नगर आयुक्त से कंसर्न में थे और उनको बराबर इस तरह की वो बातें कह रहे थे। तो चलिए हम ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, लेकिन हम सीधे उनसे जुड़ते हैं और उन्हीं से बात करते हैं कि आखिर इस बार चुनाव कैसा रहेगा।
देखिए, इस बार चुनाव काफ़ी दिलचस्प रहेगा और चुनाव में युवाओं की भागीदारी ज़्यादा रहेगी और ख़ासकर मैं चुनाव भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ रहा हूँ, इसलिए सभी हमारे साथ दे रहे हैं और बढ़ चढ़कर भ्रष्टाचार को ख़त्म करने के लिए हमारे कदम से कदम मिला के चल रहा है।
चलिए, भ्रष्टाचार तो खैर ख़त्म हो ही जाएगा, जब अच्छे लोग चुनकर जाएंगे तो कहीं ना कहीं इस पर नकेल लगेगी। अच्छा, ये बताइए कि भ्रष्टाचार तो है ही, प्लस और भी बहुत सारे मुद्दे हैं, बहुत सारी वादे हैं, संकल्प हैं जो आपने जनता से किया है, उनका क्या होगा?
ये संकल्प अगर मैं डिप्टी मेयर बन के जाता हूँ तो दो साल के अं-, अंदर ये सारे संकल्प मैं सरजमीन पर उतारूंगा। इस संकल्प में अभी मैं पद पर नहीं गया हूँ, उसके बावजूद भी जैसे आपका यात्रियों की पार्किंग की व्यवस्था की बात हो, उसके लिए मैंने लगातार प्रयास किया और नेहरू पार्क में यात्रियों की पार्किंग की व्यवस्था करवाऊंगा। दिनों में आप देख रहे हैं कि माननीय उच्च न्यायालय का एक आदेश प्राप्त हुआ है, जिसमें कि राज्य के सभी तालाब एवं पोखरे को सौंदर्यीकरण कर उससे अतिक्रमण हटाने का आदेश दिया गया है। ये माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा स्वतः संज्ञान में लिया गया है। उसी को देखते हुए, उसी का अनुपालन करने के लिए हमारे द्वारा देवघर नगर निगम क्षेत्र के जितने भी तालाब है सबको अतिक्रमण मुक्त करने के लिए एक मुहिम चलाया गया है।
अच्छा, ये जो है ये तो पूरे स्टेट में चल रहा है और ranchi में भी इस तरह के अतिक्रमण को हटाया गया, काफ़ी विरोध भी झेलना पड़ा है इसमें लोगों का, जो है सरकार को। तो क्या ऐसा यहाँ भी है क्या, क्या कुछ विरोध हो रहा है?
देखिए, यहाँ विरोध नहीं है, लेकिन यहाँ के पदाधिकारी चाह नहीं रहे हैं। अगर ये पंद्रह दिन के अंदर हमारे जो मान मानसरोवर तालाब है, छत्तीसी बत्तीसी तालाब है, जो भी हमारे संज्ञान में आए हुए तालाब है, उसका सौंदर्यीकरण और सफाई नहीं कराते हैं तो बाध्य होकर मैं माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा जो जनहित याचिका स्वतः संज्ञान में लिया गया है उसमें मैं इंटरवेन करूंगा।
अच्छा, लोग आपके पास आते हैं, आप कार्यालय में लोगों से मिलते हैं, लोगों की समस्याएं को सुनते हैं, फिर समाधान कैसे करते हैं?
देखिए, हमारा कार्यालय में मिलने का टाइम दिया गया है नौ से बारह। नौ से बारह हमारे पास काफ़ी जनता लोग निगम क्षेत्र के आते हैं। तरह तरह की समस्या है, चाहे वो पेयजल की समस्या हो तो पेयजल की हमारी गाड़ी है, गाड़ी भेज देते हैं। कहीं लाइट की समस्या है तो मिस्त्री भी हमारे पास है, लाइट दे के भेज देते हैं। रिपेयरिंग की समस्या हो लाइट का तो मैं विभाग को भी कॉल करके रिपेयरिंग करवा देता हूँ। साथ ही साथ जैसे वृद्धा पेंशन है या राशन कार्ड वगैरह है, उसके लिए भी लोग आते हैं, उसका फॉर्म मैं फिलअप करवा देता हूँ।
आपने एक पंपलेट छपवाया जिसको लेकर के आप जनता के बीच में जा रहे हैं, तो क्या आप हमारे दर्शकों को दिखाना चाहेंगे पंपलेट? जी देखिए, यही है देवघर नगर निगम चुनाव 2021 उप महापौर प्रत्याशी युवा कर्मठ शिक्षित एवं समाजसेवी सूरज कुमार झा का। और पीछे में जो है इन्होंने बजाबते एकदम पूरा अपना जो है वो संकल्प पत्र जो एक तरह से कहते हैं वो 19 सूत्री है, मतलब 19 सूत्री संकल्प पत्र लेकर के ये जो है लोगों के बीच जा रहे हैं। अच्छा, ये बताइए कि क्या लोगों के बीच में इसको लेकर के जाना, क्या प्रभाव क्या पड़ रहा है?
देखिए, लोगों के बीच में जाने से बहुत प्रभाव पड़ता है, उनको जानकारी लगता है जो आप डिप्टी मेयर बन के क्या करेंगे। वाजिब है क्वेश्चन पूछना, आप डिप्टी मेयर बन के वहाँ क्या कीजिएगा, वो तो आपको जनता को बताना होगा ना। जो मैं डिप्टी मेयर जाके वहाँ क्या करूँगा, सिर्फ फोटो ही जाना है या फिरता नहीं काटना है, जनता का काम करना है। और उसी विश्वास के साथ मुझे सभी जाति वर्गों का भरपूर समर्थन मिल रहा है, युवाओं का, शिक्षित लोगों का, बुजुर्गों का काफ़ी आशीर्वाद मिल रहा है। आप देखते होंगे हमारा सूरज आपके द्वार कार्यक्रम लगातार चल रहा है और मुझे जनता बराबर बुला रहा है। मैं अकेला जाता हूँ, हमारे साथ कारवां बनते चला जाता है। आप देखे होंगे हमारे सूरज आपके द्वार के कार्यक्रम में।
एक गाना बड़ा चल रहा है आजकल सोशल मीडिया पे, सू, सूरज आएगा अंधेरा जाएगा, ऐसा बोल के।
अरे जनता का आशीर्वाद रहा तो निश्चित तौर पर सूरज आएगा और देवघर नगर निगम क्षेत्र में अंधेरा जाएगी और रात में दिन नजर आएगा। मेरा ये वादा है, नगर निगम के छत्तीसों वार्ड में विकास की गंगा बहेगी। जहाँ
अच्छा, इस बार जो है श्रावणी मेला नहीं लगा तो व्यवस्था कैसी चल
देखिए, इस बार ही नहीं, लगातार कोरोना महामारी की वजह से दो साल श्रावणी मेला नहीं लगा और दूसरी कोरोना लहर जो थी काफ़ी भयावह थी, हमने उसको नज़दीक से देखा, अपनों ने अपनों को खोया और बहुत ही दुखदाई था। लेकिन मैं झारखंड सरकार माननीय हेमंत सोरेन को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इन्होंने ऐसी स्थिति में मंदिर बंद रखने का निर्णय लिया, वो बहुत अच्छा पहल है। लेकिन हम आपके चैनल्स के माध्यम से मांग करते हैं कि सावन के बाद भादों में जैसे वैक्सीन के लिए स्लॉट बुक होता था, उसी तरह कम से कम दस हज़ार श्रद्धालुओं के लिए ये व्यवस्था की जाए और मंदिर खोला जाए। मंदिर नहीं खुलने के कारण व्यापारी वर्ग, छोटे मोटे दुकानदार और फूल वाला, मद्दी वाला, मद्दी वाला और जो आपका है पंडा जी लोग को बहुत परेशानियों का सामना कर, करना पड़ रहा है। चूँकि सावन भादों के बाद हमारा महापर्व दशहरा आने वाला है, इसलिए इस पर सरकार को पुनः विचार करना चाहिए।
रही? जी मुख्यमंत्री जी, ये बातें सुन लीजिए। देवघर की आर्थिक व्यवस्था यहाँ के मंदिर से ही चलती है। अगर मंदिर यहाँ पे ज़्यादा दिन बंद रहा तो यहाँ के लोग भुखमरी की कगार पे आ जाएंगे। हालांकि अभी भी हैं, लेकिन कुछ इस बचा हुआ है। अगर आप इस पर ध्यान नहीं देते हैं तो ये स्थिति और भी विकराल हो जाएगी। अच्छा, आप ये बताइए कि जब पिछली बार <clears throat> सावन में मंदिर बंद हुआ था, उसमें मंदिर के आश्रित लोग आपके पास आए थे कुछ मुआवजे की मांग करने, कुछ अन्न की मांग करने के लिए, तो इस बार भी उन लोगों को आपकी तरफ से सहायता किया गया?
इस बार हम तो आश्वासन दिए थे, अगर मंदिर नहीं खुलती है तो मैं अनाज वितरण करूंगा और बहुत जल्द ही खुदरा दुकानदार संघ के लोगों को अनाज वितरण किया जाएगा। साथ ही साथ जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनको भी मैं अनाज वितरण करूंगा।
अच्छा, एक चीज़ और है, आप देवघर से हैं, रिलेटेड हैं, आप यहाँ के स्थानीय हैं, पंडा समाज में भी आपकी भूमिका सक्रिय है। बाबा बैद्यनाथ की महिमा कौन नहीं जानता है। और अब जब एयरपोर्ट यहाँ पे शुरू होने वाला है तो एयरपोर्ट का नाम बाबा बैद्यनाथ के नाम से रखने की अनुशंसा झारखंड सरकार ने सेंट्रल मिनिस्टर से की है, इसको किस तरह से?
देखिए, बाबा भोलेनाथ की नगरी देवघर बाबा के नाम से देश विदेश में विख्यात है और माननीय हेमंत सोरेन जी ने ये अच्छा सुझाव दिया है कि देवघर एयरपोर्ट को बैजनाथ धाम एयरपोर्ट के नाम से रखा जाना चाहिए। मैं इसका स्वागत करता हूँ।
देश जो है पचहत्तरवीं स्वतंत्रता दिवस मना रहा है, क्या कुछ कहना
देखिए, बाबा भोलेनाथ की नगरी से मैं डिप्टी मेयर प्रत्याशी सूरज कुमार झा तमाम देशवासियों सहित देवघर नगर निगम वासियों का हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। साथ ही साथ बाबा भोलेनाथ से कामना करते हैं कि आप खुशी रहे और अपने भाईचारा के साथ स्वतंत्रता दिवस मनाएं।
चलिए, ये थे हमारे साथ जुड़े हुए युवा समाज सेवी Suraj Jha. कई मुद्दों पर इनसे बातें हुई, चुनाव पर भी बातें हुई, इनके संकल्प पर भी बातें हुई और बाबा बैद्यनाथ धाम के मंदिर पर भी बातें हुई। कुल मिलाकर इनका कहना है कि मंदिर को झारखंड सरकार टाइम स्लॉट के ज़रिए खोले ताकि यहाँ पे रहने वाले लोगों को जो है कुछ आर्थिक रूप से कुछ मजबूती मिल सके। और हम आगे इसी तरह की मुलाकात करते रहेंगे। हम इनसे इनके फील्ड में भी मिलेंगे, हकीकत जानेंगे कि ज़मीनी स्तर पर क्या है। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। देखते रहिए gnewslives.com।
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल वाले बेल आइकॉन को दबाना न भूलें।
डिप्टी मेयर बन के क्या करेंगे, वाजिब है क्वेश्चन पूछना। आप डिप्टी मेयर बन के वहाँ क्या कीजिएगा, वो तो आपको जनता को बताना होगा ना। जो मैं डिप्टी, ये तो चलते रहा। अब जैसे फिल्म में तो कास्टिंग तो पहले दिखाना होगा ना, कास्टिंग आपका अच्छा रहेगा तो फिल्म भी अच्छा होगा।
जी जाहिर।
अरे जनता का आशीर्वाद रहा तो निश्चित तौर पर सूरज आएगा और देवघर नगर निगम क्षेत्र में अंधेरा जाएगी और रात में दिन नजर आएगा। मेरा ये वादा है। हमारा कार्यालय में मिलने का टाइम दिया गया है नौ से बारह। नौ से बारह हमारे पास काफ़ी जनता लोग निगम क्षेत्र के आते हैं। माननीय हेमंत सोरेन जी ने ये अच्छा सुझाव दिया है कि देवघर एयरपोर्ट को बैजनाथ धाम एयरपोर्ट के नाम से रखा जाना चाहिए। मैं अकेला जाता हूँ, हमारे साथ कारवां बनते चला जाता है। आप देखे होंगे हमारे सूरज आपके द्वार के कार्यक्रम में।